मुजिक का प्रकार तो खेर कुछ नहीं है क्योंकि साउंडिंग जो आज बज रहा है जो विक रहा है वो साउंडिंग है फोक से रिलेटेड ग्याने हैं और बहुत हमने कोशिश किया है कि मात्री संगीत को जो ट्रेडिशनल लोग संगीत होता है उसको हम टच में रखें और उसकी आत्मा को जीने दें हमने कोशिश किया सबसे पहले तो मैं अभी अपने सभी बोजपुरिया दर्शकों को परणाम करता हूँ मैं आप सब का संजे महानन आप सब का गोधना आप सब ने मुझे बहुत प्यार दिया है एक नाम दिया है गोधना और मैं कोशिश करता हूँ कि हमेशा उस गोधना को आपकी चाहत का हिसाब से पेश करूँ तो इस फिल्म जो कुम्ब फिल्म है कुम्ब फिल्म में भी आपको गोधना आपके ही रंग रूप में दिखेगा बहुत ही शांदार फिल्म मैं बहुत ही शांदार कैरेक्टर है मेरा और हमारे भाई मनोज ज इस फिल्म में बहुत ही शांदार दिखने वाली है बहुत मज़ा आने वाला है लोगों को तो मैं कुम फिल्म के सभी को मैं शुबकामनाय देता हूं और अभी हमारी दो फिल्मों का मौर्त भी है तो सब को शुबकामनाय बदा ही देना चाहता हूं कि अभी तो हम कुम्प फिल्म के मोर्त में पोश्टर लाउंचिंग में आया हैं तो मुझे लगता है कि इस विशे में बात करें तो ज्यादा बहतर होगा और भी फिल्में हैं दिरे दिरे जब जब वोकेशन आएगा तो हम उसके चर्चा करें कि विवा फिल्म आने वाली है दिपाउली छड में आाईगी बहुत ही शांदर फिल्म बहुत ही पारिवारिक और कंटम एक हमारी जो रीजनल हमारी जी चीज जह मुझे उस से रिलेटेट है उस पर विशूत अच्छा करेक्टर में बहुत मज़ा आने वाला है जिर बात करते हैं reducing कि जिसका मुट गिया जा रहा हैstoffe कि अब नाम से अलग रहा है को ईया ब़्यों को जा और नायक ह expect कि फिल्में पर ऐसा है और उस यय दोनों ज recap अभी कहानी में चर्चा होगी तो कहानी के बारे में ज्यादा बाचीत हुई नहीं तो ज्यादा बताना लाजमी नहीं समझता है मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ भोजपुरी दर्शकों का भोजपुरी सिनेमा इंडस्ट्री को कि मुझे इस बार 2019 का बेस्ट कॉमेडियन का अवाड दिया गया जो की भोजपुरी सिनेमा स्क्रिन एन स्टेज अवाड में जो कलकता में हुआ था वहाँ मुझे दिया गया बहुत खूश हुमे अच्छा लगता है जब आपको अपने काम का पृतिसाद मिलता है पूर्सकार मिलता है तो निसंदे बहुत बढ़ी खुशी होती है और एक नई उर्जा के साथ कलाकार काम करता है जब उसके काम को सम्मान दिया जाता है जबाबदारी तो खुद की खुद से बढ़ती जाती है और रोज बढ़ती है लेकिन हाँ एक बात है कि खुशी का एसास होता है जब आपको आपके मेहनत का पुरशकार के रूप में अगर कुछ आपको सम्मान मिलता है तो खुशी थोड़ी और बढ़ जाती है और अरजया का संचार एक नए तरीके से होता है और कुछ करने की ललग जगती है और कुछ नया बनाने की एक एनरजी आप अधरने भी हैं को एक मंझ में दिया गया इस बात की बुखुशी है इस गाने के लिए एक दबंग सरकार फिल्म है हमारी उसमें एक गाना है पुब्लिक ने बहुत पसंद दिया पागल बने पतर की पागल इने इस गाने के लिए मुझे ये गाना तुकि इसका साउंडिंग इसका क्लोशन और टोटोली इसका जो पैकेस था बहुत अच्छा मु ने अवाड है इसकी खुशी है बहुत अच्छी बात है और वो प्रसंदता अपने दिल में भी है मैं अपने दर्शकों से शेयर भी कर चुका हूं और हमेशा करता रहता हूं कि आप लोग ऐसे ही मुझे प्रत्साहित करते रहें और लोग मुझे प्रुसकार भी देते रहे हैं हमारे गानों को सुनते नहीं है तो वो गाना फिर कभी अगर मुका मिला तो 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 नहीं तो पगलब ने वेकार ने पतर की पगलब ने वेकार बहुत अच्छा गया है मैं कोशिश करा था भीया को पिंच करकी कि शायद गाल यह ले कि लिए आज कुम्भ की बात करें और रण की बात करें तो ज्यादा अच्छा है आप सब का प्यार बना रहे हैं धन्यवाद हैं और मैं मैं प्रार्थना करूंगा हमारी अपनी इंड़स्टी के सारे लोगों से कि क्रिपया आप जो जो दर्शक आपको इतना बड़ा बनाता है उन दर्शकों को अगर कभी भी प्राकृतिक आफिदा में अगर परिशानी हो रही है तो आप क्रिपया बढ़चर के हिस क्योंकि लोग हैं तो हम हैं लोग नहीं हैं तो हम कभी किस कोई भी किसी भी मुकाम पर ने पहुंच बाएगा और माता राने से नवरात्रिय का सीजन है नवरात्रिय का दिन है माता राने से मैं प्रार्थना करता हूं रोज प्रार्थना करता हूं कि किसी भी तरीके से जो जहां हैं उसको सलामत रखे उसको जिंदा रखे उसको अन दे और उसको उसका स्वात सही रहे क्योंकि प्राकृतिक आपया है इसमेशर से इन साल कुछ नहीं कर सकता बस्दा करें लेकिन मतारानी जल्डी से जल्डी इस आपदा K patr करें और हमारे où कर रहा है उनको प्रोचान में ले तरफalten को नहीं सोच रहे हैं और चर्चा हो रही है सारे बहुत गंभीर है और हम हमारी तो हमारी घुत ट्रेics प्रशानी अमेरδα है इस सबन सबी बिहार के भाईों वहनों से बहनों के लिए और हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारे तरब से जो भी हो सकते हैं जो भी स्योग कर सकते हैं करेंगे और मैं कश हमारे प्रगतिशील बुद्ध्य जीवें से अनुनाय यह करूंगा कि जब कर आल में बाड़ा आती है तो सब प्यांद कश्मीर में बाड़ा आती है सब कमने खुल जाते हैं और बिहार में बाड़ है अप लोग भी अपना काउं पहले तो नमश्कार दोस्तों इस उसर पे मैं पूरी टीम को अपनी ओर से डेर सारी सुपकामनाय देता हूं इनको बहुत सारी बदाईयां देता हूं और मैं भगवान से प्रातना करता हूं कि जिस तरह ये मुहरत हो रहा है एक फिल्म इसी तरह सुपर गूपर की पूरी टीम को बदाई देना चाहूंगा और रहन और भूमी जो इन्होंने दो पिचर अनूंस किये चाहता हूं कि दोनों अच्छी सक्षेज हो और कुम का जो प जैनी तो बहुत ही दुखी ही बात है और सिर्फ दुख प्रकट करने से नहीं होगा हम सारे लोगों को मैं प्रस्नली आपके माध्यम से ये लोगों से निवेदन करूंगा कि कम से कम हम जितने भी हिंदुस्तानी लोग हैं अपने एक दिन कि सहल पे यह आएक दिन हम जो भी अनुदान, मुख्यमंत्री कोश में जमा करें हम भी कर रहे हैं, भाई भी कर रहें तो हम लोगों से यही नवेधन करते हैं और अधवान से यही प्रात्ना करते हैं कि वहां के आपदा जल्ड से झल्द खतम हो जाए और लोग फिर से अपनी पुरानी जिन्दगी में और अपनी लाइफ में आ दिया है सबसे पहले नौरात्री की धेर सारी सुबकामना है और आने वाला दसारा है उसकी भी धेर सारी सुबकामना है और इसी पावन औसर पे आल दो फिल्मों का मुहुरत है तो मैं पूरी टीम को धेर सारी शुब कामना देता हूँ खास करके हमारे इस फिल्म के जो हीरो है आनन जुब मैं उनको करीबी से जानता हूँ लखनों से जानता हूँ तो उनको भी धेर सारी बधाई हो और पूरी इंटायर टीम को लग लग बधाई है नमस्कार मैं सतेंदर सिंग और बहुत खुशी की दिन है कि हम लोग नवरात्री की शुब कामना देता हूं दर्शारा क्या भी और पाउन तेवार आ रहा छट उसका भी आगामी हादिक शुब कामना आज बहुत खुशी की बात है कि आज हम लोग आए अनन्द उजाजी के फ फिल्म रन है तो क्या बात है रन अपने आप में बहुत मजबूत टाइटल है माही है तो लगता है कि बहुत प्यार महवत होगा और कुम्भ है तो इसके लिए क्या पूछ रहा है तो तीनों फिल्मों को शुब कामना है मेरे तरफ से कि फिल्म बने सुपर दूपर हीट हो और हमारे उन्य भोजपुरी इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा आगाज होने जा रहा है कि तिन-तिन फिल्म में अभी भी अगले दो-तिन दिन पहले में आया था तो बहुत अच्छा है और दिल से धन्यवाद देता हूं कि फिल्म अच्छा बने और बनते रहे मैं बिल्कुल इस जो आपता आई हुई है हमारे बिहार और साथी साथ यूपी में और उत्तर भारत में कुछ और भी राज्यों में मैं इसके लिए बहुत ही अफसोस जाहिर करता हूं लोगों के साथ हूँ जो इस पीड़ा को हर पल सह रहे हैं और इस समय इस दौर में जो जेल रहे हैं मैं उस पीड़ा के अदम गठीत हूँ और कुछ एंजियों के साथ भी हूँ जैसे अभी कुछी पल दिन पहले खेसारी जी भी कुछ एंजियों को लेके कुछ लोगों को मदद कर रहे हैं हम सब उसी इंटाइर टीम में हैं और हम जितना हो सकता है लोगों को बोल रहे हैं कि मदद करें और खुद हम उस मदद में एक सहयोगी बनके पीलर और अस्तम बनके और लोगों को अपने उत्तरभार्ती जो बिहार और यूपी के लोग हैं उनको हम मदद दे रहें दिखिए मैं तो बहुत मैं बिहार का ही रने वाला हूँ इस चीज से इस अपदा से बहुत दुखी हूँ जो बुरा हाल है पटना और चाहे अपने हमारे जितनी भी बारिस के लोग तबाह हुए हैं फलोड है बाड़ आ गई है तो उसके लिए हमारे जदियू के परदे सध् हैं मंजीत सिंग भैया से मैंने बोला है और मेरी जितनी भी ताकत है जो मैं हूँ तो वो मैं कोशिश कर रहा हूँ कर दो और मेरा जीतना भी पहचान है, उन लोग से मैं भी बोला हूं कि भाई, इन लोग के लिए कुछ किया जाये, तो वो लोग त्यार हैं, कर रहे हैं, और मैं एक और कहाना चाहता हूं, कि हम ईवपी बिहार से भी ज़्यादा फिल्म करते हैं, चाहे ज़्यादा एक्टर लोग है तो भाई इस अपदा में आप लोग जो बड़े लोग हैं जो आच्छा पैसा कमा रहें मैं तो छोटा एक्टरों बहुत फिल्म कम करता हूं तो आप प्लीज उसकी लिए आगे आएं और जितने भी गरिब लोग हैं जो फसे हैं जो लचार हैं जो बाड़ पिडित हैं उनको म इस्तिती बहुत दैनी है मैं दिल से बहुत दुखी हूं क्योंकि मैं भूगत भूगी हूं मेरा भी घर के चारो तरफ पानी रहता है और हमारा जीला हर्दम दह जाता है इसकी लिए अब बिल्कुल मैं अभी जल्द सुटिंग पूरी हूई है पोस्ट प्रोडक्शन भी हो गया है मार्केट में टेलर भी आ चुका है जिसका नाम है लव मेरेज मैंने बिल्कुल अक्षरा जी के साथ में लव मेरेज एक फिल्म की है तो आप लोग इसे बहुत पसंद करेंग है अब जल्द मुझे लग लगना दशरी के बाद रिलीज भी होगी साइदे आपता ना आयो ती तो इसी तैसरे में रिलीज में होती हम दरष आपकुस समय समय यह बिल्कुल लोग आये हैं और आपकोल कोई फिल्म मुटी ए और फिल्म के कुर्दार अपने एक मजबूत होता है चाहे बिलन और एदार को वे खुदी स नी बात है प्राइ कर दो कर दो कर दो सबसे पहले मैं आप सभी मीडिया बंधु को दिल से धन्य बात देता हूं आप सभी आये और अच्छा लग रहा है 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 यह कुम्ब का फर्स्ट लुक पोस्टर जो लॉंच किया गया है और दो फिल्मों का महोरत है बहुत अच्छा लग रहा है किस प्रकर कर दार से अच्छा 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 इस तरीके से मुझे रोल आफर किये गए और तीनों में बहुत हीं डिफरेंट कारेक्टर हैं और अभी आप लोगों के सामने हैं हमारे डिरेक्टर साब हैं सब लोग हैं तो डीटेल में आप लोगों को इंफोर्मेशन मिले रहा हैं काजल जी आपके अबोजट हैं और कैसे देखते हैं और क्या कुछ कहने सबंगे के बारें कि दिल सांका लगी ब değişाद के शाथ परदाशória करने जा रहे हैं काजल के साथ ये मेरी तीसरी फिल्म है और पहली movie जो मेरी थी उसमें मेरे opposite काजल थी उनकी दूसरी तीसरी थी तो ये हम लोगों का जो हम लोगों की chemistry है और ये bonding है काफी पुरानी है और काफी comfortable है एक दूसरे के साथ हम काम करने में और काजल के बारे में कुछ कहने की जरूरत नहीं है कितनी अच्छी actress है, dancer है, star है आज के date में तो उनके साथ काम करके बहुत अच्छा लगता है और पर्दे के अलावा कैसा है आपका जिन दिप चरिया लगता हूं में थमक आए लेती है पर्दे के अलावा जो हमारी लाइफ है और इस तरीके के ड्यूटी है हमारी तो बच्पन में मैं एक सपना देखा करता था कि मैं हीरो बनूँगा दूसरा ये कि मैं पुलिस ऑफिसर बनूगा और दोनों सपने मेरे पूरे हो गए भगवान इश्वर की बहुत अनुकमपा है बहुत खुशकिस्मती है मेरी तोनों सपने मेरे पूरे हुए और थमक जो है मुझे नहीं लगता है समाज में एक है मैसेज की पुलिस की थमक बहुत होती है मेरा अपना नजरिया मैं जहां भी duty करता हूँ, जहां भी मैं रहता हूँ, मेरा अपना नजरिया यह है कि पॉबलिक में एक friendly आपकी image होनी चाहिए, कि लोग सामने से आकर कोई भी बात आपसे कह सके और कुशिश करते हूं कि उसी तरीके से behavior मेरा हो, duty हो जोड़ी है वो किसारी के सजादा अच्छा लगता है पड़े पे दिखने भी क्या करना जाएंगे आप किस्टिस कर पाएंगे इस चीज को लेकर नहीं ऐसा है कि एक एक्टर है या एक्ट्रिस है तो मुझे नहीं लगता है कि अमीद जी और रेखा जी थी उनकी भी केमेश्टर बहुत अच्छी थी रेखा जी ने बहुत सारे एक्टर के साथ काम किया और लोगों ने पसंद किया तो मुझे लगता है कि डिफरेंट लोगो रहता है कि आगने कि पुछ Pnın sine project की आइक बढ़ाईयकं पॉस्की ठील सबसी का लैकान देखिया जोड़ी बनना बनाना यह जैसे टाथा है कि फिन जोडी हें वकर से ही बन के आती है झालब के आम जोड़ी ऐसे आखऑडी से हमारी मार्ण हम अनीesse हैं और वो हमारे काम को किसी के साथ पसंद कर रही है तो लोग रिपीट करते हैं इसमें मुझे नहीं लगता है कि एक्टर बहुत ज़्यादा इन्वाल्ब होते होंगे कि मेरी जोड़ी इनके साथ बन जाए क्योंकि ये सारा काम डिरेक्टर और प्रोडूसर का है मैं जहां तक रिलेट करता हूँ अपने जॉब से तो ये सारी चीजे हमारे डिरेक्टर और प्रोडूसर ही डिसाइड करते हैं कि कौन ही चारेक्टर में कौन होंगे और वो लोग यही चाहते हैं कि पॉब्लीक और ओडियन्स जिसको पसंद कर रही है उसको रिपीट किया जाए अपसे यह भी जाना चाहेंगे कि काजल रागवानी का जो करदार है अखित क्या वज़ा है उसके पीछे कि काजल रागवानी को ही लिया गया इसकर लिए अपसे से उन्हों नहीं कंप्लेट किया है तो मैं ज्यादा नहीं बोल सकता हूं लेकिन उनसे मेरी जितना भी कम्मिनिकेशन हुई है उन्होंने बोला कि इस रोल के लिए मैंने काजल जी के बारे में सोचा है और बिल्कुल फिट है हमारे रोल में मुझे मैंने भी बोला कि मुझे भी कम्परिटेवल हम मेरे साथ काम करने में हैं आज के साथ काम कीजिए तो फाइनल होगी क्या जो आपका किर्दाथ बड़ा सब्सक्राइब किस फिल्म में किस बड़ा है देखिए कुम्ब जो अभी हम लोग रिलीज करने वाले हैं अभी ट्रेलर आने वाला है तुरन आप लोग रहेंगे साथ में और कुम्ब जो तोड़ा सा टपोरी टाइप का कैरेक्टर है और रंड अभी जो आज महुर्त होने वाली है टोटल डिफरेंट मुवी है और एक थोड़ा सा आर्मी मैन का बैक्ग्राउंड है वो कैरेक्टर कैरी करते हुए लव स्टोरी है रंड का और माही प्योर लव स्टोरी है रंड रिवेंज लव स्टोरी है और माही प्योर लव स्टोरी है जब अपने कारेक्टर से डिफरेंट कोई भी कारेक्टर आदमी प्ले करता है तो उसके लिए चैलेंज भी होता है एक आज एच्छा भी लगता है जैसे मुठे से लोग कहते हैं कि मुझे आपको पुलिश एंस्पेक्टर कारेक्टर करना पड़े उसमें उसमें बहुत त्यारियां nay पड़ती है खुद को एक चैलेंज होता है जिसको accept करने में बहुत मज़ा आता है तो तपुरी का character और क्योंकि आए दिन हम लोगों के समाज में different character हैं उनको देखते हैं हम लोग को हम पर कर लिया जाता है मज़ा आता है वैसे character को किसी को पकड़ा होगा उस समय और उसका आप आओ देख् तक पर्टिकुलर किसी प्यक्थी को फॉलो किया गया है, लेकिन azon, एक एक्टिंग का फ्रॉसेस जो आए, जब आपको अपको। करते हैं तो मुझे लगता है कि इसी तरीके से एक अपने आपको ग्रो करता है कि डिफरेंट टाइप के कारेक्टर से सीखता है वो कि हमको क्या प्ले करना है तो यह करेक्टर कैसा भी है करता है किस तरीके से तो मेरे साथ भी ऐसा है कि जब मुझे यह फिल्म उपर हुई थी और डिरेक्टर ने मुझे बताया था कि आपका आनन जी यह कारेक्टर है, तो मैंने फिर देखना शुरू किया था, स्टार्ट किया था, मेरे इर्द गेर्द या मेरे कंसर्णिंग में जो भी लोग इस तरीके के आते थे, इस कारेक्टर के आते थे, तो उसको थोड़ा सा आपके से रहने वाला बिहार का हूँ, पटना कंकरबाग में रहके मैंने अपनी पढ़ाई कुरी की है, और पटना से बहुत कहरान आता है, आमारे रिलेटिव, काफी रिलेटिव, हमारे आज पटना में रहते हैं, और क्योंकि डेली फोन पर बात होती है, और वो लोग क्योंकि जुड़ा हुआ आदमी है, तो कुछ कहने की जरूरत नहीं है कि क्या फिल कर रहा हूं, क्योंकि हमारी बहन, हमारे भाई, हमारे सब लोग उस तरास्ती से गुजर रहे हैं, तो कैसा फिल कर रहे हैं, यह कहने क जरूरत नहीं है और मैं बस इतना ही कहूंगा कि जल्दी से जल्दी उस क्रास्ति से उबर जाएं हम लोग, मैं भी उसमें शामिल हूँ और बहुत ही दुख होता है देखकर. तो यहां के मुझे जहां तक लगता है कि एक समाज जो कर सकता है, जैसे एक्जामपल के रूप में आप देखिए कि मुंबई में तो ही अगर बारिश हो जाती है, बार हो जाता है. तो यहां के मुंबई के जो लोग हैं, परशाशन के अलावा जो लोग हैं, वो अपने घरों के बाहर खाने के से पैकेट्स लेकर, समान लेकर, और अपने घर में इवेन कोई फंसा हुआ है, कहीं दूर का रहने वाला कहीं फंसा हुआ है, तो उसको रूपने के लिए भी, तो इस तरीके से जो समाज कर सकता है, सिस्टम इसी समाज का है, जो हमारा, जो सिस्टम हम लोग है, इसी समाज का है, और सिस्टम जो है उसकी लिमिटेड अपनी छमताएं, लेकिन समाज की जो असीमित छमताएं, तो मैं जागरूप करना जाहूँगा वहां के पुबलिक को वहां के जनता को कि जो जहाँ पर है जितना सक्षम है उतना वह मदद करें पीडित बाढ़ पीडित या फंसे हुए लोगों की मदद करें और परशासन मुझे लगता है कि परशासन अपना रोल प्ले कर रहा होगा क्योंकि हम इंटरनली जानते हैं कि इस तरीके से चीजे होती है तो परशासन के हाथ पाँ बुल जाते हैं और चाहता है कि इस तरीके की चीजे जल्दी से जल्दी शॉट आउट हो जाए और एक्शन लिया जाता है जनता से मैं यही अपील करूंगा कि जो सक्षम जितना है वो अपने लेवल से मदद करें जो फसे हुए लोग है उनकी मदद किया जाए कि अब मुझे लगता है कि जैसे कोस्ट्यूंग है चस्मा है जेल लगाके मवड़ डालके कहीं नहीं कि करन जोर की कोपी करते हैं अपिस्ता लिमाप से क्या है नहीं कि या उसके पर पायगा रहा फी बुरेंगे प्रॉप उसका हिस्सा बना चाहिए देखिए करन जोर बहुत बड़ी शक्सियत है हिं अगर मेरी जलत उनकी तरह से लग रही है तो मुझे अच्छा लग रहा है लेकिन कोपी मैं नहीं कर रहा हूं मुझे लगता है कि ये मेरे डिजाइनर और उन लोगों का क्रेडिट है कि ये लुक उन्होंने दिया है मुझे तो अगर बायग्राफिय उनके बनती है और लगा मिले तो ज़रूर करेंगे मुझे अच्छा रहा है और मुझे अच्छा रहा है मुझे अच्छा रहा है और मुझे अच्छा रहा है मुझे अच्छा रहा है है अच्छा रहा है झान कर दो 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 झाल झाल पोडिकर शीमा इप सकता – यह पेस्सक्रीоворी फिर RAW इनकी समिर में कर दोड़ी भीडुक है siaमंगी जर गाल में रिकलम रिकमा इसे हुआ को सब। ऌषे म्यां आखका चुछछुटी कार जरूी आपका प्रकली तब कर सेस्सक्राइब और बाता हुँ सब्सक्राइब करने काम करने के लिए अगर फिल्म के पार बताया है काजल जी के साथ मैंने जब भी काम किया है ये मेरी तीसरी फिल्म है तो ये कलक तरीकी की एकसाइटमेंट रहती है और क्योंकि हम लोग बहुत अच्छे दोस्त भी है और जब आदमी की केमेश्ट्री अच्छी होती है विचार मिलते हैं तो काम करने का मज़ा भी बहुत आता है तो इनके साथ काम करना मेरे लिए हमेश्चा एक बहुत ही इंपोर्टन चीज होती है डिरेक्टर और पोडिस्टर ने जैसे ही बताए कि इस फिल्म में भी काजल है तो अच्छा लगा क्योंकि मैंने अपनी पहली मूवी स्टार्ट की थी तो उसमें ये हमारे की बॉंडिंग है तो काम करने में बहुत मजाता है जैसे सर ने का कि बॉंडिंग बहुत अच्छी केमेस्टि को लेकर जिने महनत हो रही है अब सबी महनत होगी आज मूरत हो चुका है सो हम स्कृप्ट पे पैठेंगे और देखेंगे और क्या क्या हम कर सकते इसमें कुछ तो तो सब तैयारिया होगी बैठेंगे काजल ज़र इसके अफिर बोच्परी सिने में काफी बत्लाव और है अच्छे जी स्कृप्टमी भी आ रही है तो अपको लगते कि एक अच्छा लख्शन है बोच्पुरी सिने मा कृट नहीं है बहुत अच्छा है बेकास शाय ते आपके बिषार के सब लोग हमें सपोर्ट करें ताकि हमारे इंडिस्री को भी हम आगे बढ़ा सके जैसे माराथी है हिंदी है सारे चीज है पंजाबी है हार एक चीज चलती है अचकर गुजराती भी बहुत अच्छा बंद रहा है हमारे बिहार के गवर्मनेंट भी हमें सपोर्ट करें और जो फिल्म में हमारी ड्रॉप हो रही थी लेकिन अभी कुछ क्रेज बढ़ चुका है हम कुछ नया लाने के कोशिश कर रहे हैं बस पाती है इसके बारे मुझे कहना अच्छा नहीं लगता है बट मैं कपड़े भी जवा रही हूं मैंने अभी तक कहां ही भी नहीं मुलत आपने क्वेस्चिन कर लिया पताना पड़ेगा बट मैं कपड़े भी जवा रही हूं ज अब बहुत सारे हैं, सारे ही स्टार्स हैं, हमारे जितने में इंडस्ट्री हैं, बॉलिवूड है, हमारी भोजीवूड है, हर एक चीज में हर इंसान को स्टार मानती हूँ, हर इंसान बहुत महनत करता है, वो भी उतनी ही दीन शूट करता है, गर्मी में, लाइट के सामने, उपर सी भी धूप आता है, सामने से लाइट जाती है, सारे स्टार्स हैं, बस किसी का लग होता है, कोई पबलिक जादा लाइक करती है, हर इक चीज हैं, बट सबलब उतनी ही म पुरानी है और ये कहना कि सिर्फ तीन स्टार हैं, दो स्टार हैं, चार स्टार हैं, तो ये अंजस्टिस हो जागा उन लोगों के साथ, जिरों ने अपना बहुत बड़ा कंट्रिबूट किया है इस इंडुस्ट्री को खड़ा करने के लिए, उस इंडुस्ट्री को खड़ा क करके उन लोगों ने सौपा है किसी के हाथ में तो आज हम लोग इस पर अच्छी फिल्में बना रहे हैं महनत कर रहे हैं रही बात यह सब चीजे मुझे लगता है कि एक प्रोपेगेंडा है जो नहीं होना चाहिए हर आत्मी अपना काम होने इसली कर रहा है और फिल्में आप कली जानते हैं सब ही जानते है कि अच्छी फिल्म होगी तो किसी की भी फिल्म चलेगी वचाहें जो हो एंसे रहा है जो अच्छी जो स्टार है वह हैं मुझे लगता है जो टीम इसतार होए बहु नचासे जी यहको पुरी सब्सक्राइन तो इसे बड़ा तो कोई स्टार है नहीं और कोई मांते भी नहीं हुग एक है वह लोग भी कह नहीं हुग खुढिख है है कि हम पुब्लीक के सामने कैसे हम उं को परोस्ते हैं अपना वर्क इन वाल सारी चीरते हैं तो फिर कोई है हमारा बर्ट से हम स्टार बनते हैं और महनत करेंगे तो ऑगिस नी बने के कि अपने नाम मेंचन किया बच्चन सापका तो जैसे बोच्पुरी में काजल और केसारी है वैसे मतलब होलिवूड में शारूक और काजल की जोड़ी को कहा जाता है मतलब ऐसे इसे कंपेर किया ज़रह है वाडिवोड बन से हमारा बांडिंग अच्छा है कैमिस्ट्री अच् करते हैं कभी हम माबब भी बन जाते हैं कभी हम लवर्स भी बन जाते हैं कभी हम लवर्स भी करते हैं कभी हम करते हैं कभी हम कुछ यूनिक करने के कोशिश करते हैं कभी वह हिंदू बन दे कभी मैं मुसल्मान बन दी कभी वह मुसल्मान बन दी कभी मुसल्मान बन दी कभी मही रूमांटिक है और रूमांटिक है मनरंजर है लेकिर रूमे थोड़ा सा हम लोगों ने समय की मान को देखते हुए नई तकनिक है हिसाब से जो फाइट को भी ध्यान में रखा है जोगे आज के यूज जनरेशन जो है नई जनरेशन जो है फाइट भी देखना चाहती है रूमांस भी चाहती है और कमेडी भी चाहती है तो तीनों का मिला जुला एक अच्छा सा अच्छे तकनिक से अच्छे लोकेशन को ध्यान में रख करके इस चीज को मूवी को बनाने को हम लोगों सूचा है जो रण है तो नाम जैसा रण है इसमें निश्चीत तौर से थोड़ा रण की एक इमेज है एक रिफ्लेक्शन है निश्चीत तौर साय रहेगा रोमांस के साथ सान निश्चीत तौर से पाईट पढ़ान मूभी है और मन्रण्य तो हई है कमेडी जिसमें बढ़िया है कि आप जैसा के जानते हैं आनंद अंधा जी फक्त हुआ है अंजरा जी बेड़ेस टेबलिशर और भुश्पुरी को कुई मानी ही जाती है कि है कि इसली पक्सार में बारे में। पहले हैं किसी explicar हुप हमईा नए हैं Peach और य्थी कुम अपक्से जूड़े थे हुअद में झांप में तो कुछ समझ में आया कि नाय नाया नाय नय कुम और जब बनी तक यह में इस aanभ citizen में आए भोजपूरी फिल्मों के बारे में सुनते थे कि ऐसे ऐसे हैं तो हम लोग देखने नहीं जाते थे कि बलगर्टी उसमें परिवार के देखना थोड़ा साच्छा नहीं लगता था तो मेरे जिमाग में आया कि हम जुड़के देखते हैं एक्शुल में है क्या अब फि पिर भी जो है इसका नाम और वो जो है हिंदी से और साउथ से कम में आका जाता है तो अगर कोई हम इस स्थेत्र में ऐसा अच्छा काम करें कि यह भी इंडेस्टी जो है उपर आए और अच्छे से लोग देखें परिवार के साथ बैठें तीनों फिल्मों के लिए इस तरफ के तैयारिया चटवे और कहां पर सूट होने वाले जो अब आने वाली है दो फिल्म में है एक रण है जो अभी अक्टूबर के लाज्ट से सुरू होगा और माही जो है यह दिसंबर में सुरू होगा अक्टूबर माही रण जो है वो जूर जाके देखें इसमें संजे भाई का हमारे बहुत अच्छा काम है कैसा है किरदा संजे भाई का अपने मूर से रितेज भाई का जो आप नेचर देख रहे हैं बड़े शर्मिले किसम के हैं बोलते बड़े कम हैं और इसलिए यह खूश रहते हैं लेकिन हम लोग के लि फिल्म का आज अनौन्स किया है रितेज भाई ने हमारी शुब कामनाय हैं और कुम के बारे में वही कहूंगा कि बहुत शांदार फिल्म बनी है और मेरा करेक्टर भी बहुत शांदार है जैसे कि रितेज भीया ने कहा है मतलब जैसे कि मुन्ना सरकेट और जै वीरू की जो सिर्फ मुहर्थ हुआ है लगा हुआ हूँ मैं पोडूसर का साथ बैठा इसलिए हूँ कि या स्टाइनिंग तो ही जाए बड़े भाई है और एक फिल्म मुने बहुत अच्छा माहौल में किया है कुछ चीजे होती कि पहली जो पहला ओर जो होता है वो खेलने का बड़ा र नमस्कार मैं रिंकु भारती जितने भी हमारा दर्शक है पहले तो उनको मैं शादर पड़ाव करते हूं जितने भी मेरी भोश्पूरी भास से हैं वो सब लोके गोड़ शुके पड़नाम हाँ आज दूप फिल्म के महरत भलवरण और माही जो उनकी बहुत ही अच्छा फि फिल्म है और रड रड में में तो बहुत सारा घामाशान होने वाला है तो अच्छी फिल्म है एक अच्छी शुरुवात होने जा रही है और मुझे बहुत खुशी है कि मुझे यहां पर इन्वाइट किया गया ज़र गेस्ट के तोड़ पे और आप लोग से प्रातना करती है बट यहां भोशपुरी में है मुझे जितने भी मेरे फ्रेंड्स हैं आया इंडस्री के लोग है उल्टा मुझे तुम बेवकूफ हो लेकिन पता नहीं ऐसा क्या है कि जो बचपन से ज्यादा मैं एक ट्रेक्ट भोशपुरी के तरफ हो रही हूं और भागते चली जा रह है नोरातरी का हार्दिक शुबकमन है जो भी हमारे दर्श्रक हैं हमारे दोस्ट फ्रेंड है सबको मातारणी से यही प्रात्ना है कि मुझे भोशपुरी में वो मुकाम दे जो मैं अंदर ही अंदर सपने देख रहे हैं मैं नहीं बताओंगी क्योंकि यह अपना सपना है और भगवान मातारणी से यह एक संकल्प है जो अंदर ही अंदर है वक्त आने पर जरूर आप लोगों को बताओंगे अब हम दो फिल्म्स शूट कर रहे हैं जो पहला वाला है यह क्या हुआ जब ऑन Stri 드 मिए को परसंग कर रहे हैं माही का है जो आण्यद पर representing आप आपर यूम्स में नेपाल में और यूपी में और बिशत Customer सा शूटेंग कर हैं's लोग नंदन में पोससिंग कर रहे हैं तारानी क्या होता है पक्राब आपके आपका क्या बेक्राइंड है इसले पहले मैं एक फिल्म की थी पूस्पूर फिल्म जिसका नाम था निरुवा चलर लंडन जो हम लोग नपाल में इंडिया मुंबे में और लंडन में शूटिंग के थे तो उसके बाद यही है और नमली मैं एक्षन डिरेक्टर हूं ए टालो क्या क्या है मुद्भ्स इस kitchen किया हूँ किंप्स्ण किया था मैंने तो इनके उनके साथ मेन ब्हुत लंबा इसन है और अच्छा ट्यूनिग और जो यह सिवाथ नेज़की फिलम हमनों कर रहे हैं उसमें उनके सिभा और कौई अपशन था नहीं हमारे पास जो हम जी सकते हैं तो उनके बाद आन्ञ इसे बात होई हम साथ हैं अनले कईसे फिल्म भाहतर नहीं सफिलम इसे अच्षे पैक दो स्वा नहीं उढसर हे कड़ने पाई गो desperdi दिखिए ये बहुत लंबी जर्णी है ज्यादा नहीं बोलना है इस पर लेकिन जब बच्पन में ही मैं सोचा करता था एक्टर बनना है हिरो बनना है और इश्वर ने सुन ली आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ और आज मैं रंड और माही के जो ये महुर्त है इसके कारेग में शामिल हो के बहुत अच्छा लग रहा है और सबसे बड़ी खुशी मुझे यह है कि मैं चंद्रपंत जी जिनके साथ मेरा रिगलेशन विल्कुल भाई जैसा है और इनके साथ मैंने दो तीन फिल्मों में एक्शन एक्शन डिरेक्टर थे और टेक्निकली इतनी पकड़ है इनकी फिल्मेकिंग पर फिल्मेकिंग के हर विधा पर इनकी इतनी अच्छी पकड़ है स्क्रीन प्ले हो मेजिक खो और कैमरा वर्क हो तो इतने टेक्निकली साउंड डिरेक्टर के साथ काम करना अपने आप मेरा ड्रीम था जब निरोवा चला लंडन यह कर रहते तो मैं हैं दिल से दुआ करता था भाई की फिल्म है वह बहुत अच्छी फिल्म बना रहे हैं और लेकिन मेरा एक सपना था कि मैं नके साथ अजे डिरेक्टर काम यह मेरे साथ करें और मैं उसमें रहूं और वह सपना अज मेरा पूरा हुए काजल जी के साथ तो मैं पहले भी बता चुका हूँ इससे पहले हम लोगों ने हीरोगिरी में काम किया और इससे पहले भी मुवी की और काजल बोचपूरी इंडरस्ट्री की बहतरीन आधाकारा है तो उनके साथ काम करके मेरी ट्यूनिंग भी अच्छी है मेरी फ्रेंड जैसा आपको आनद जी ने बताया और जब किसी फिल्म को अच्छा डिरेक्टर मिलता है तो अच्छी फिल्म बनती ही बनती है फिल्म को अच्छा बनाने के लिए दो लोगों का बहुत होना बहुत ज़रूरी है आप लोग एगर बात होगे बात हो गए अच्छा फिल्म को अच्छा बनाने के लिए दो लोगों का बहुत अच्छा होना जरूरी है एक प्रोडूसर और एक डिरेक्टर क्योंकि प्रोडूसर के त्रूही अच्छी फिल्म बनती है और डिरेक्टर उसको टेक्निकली बहुत अच्छा बनाता है तो हमारा संगीत की बात जहां तक है मैं आज इस यह जो महुर्थ है उसे मैं एक आदमी को मिस कर रहा हूँ जो हमारे बड़े भीया हैं बिरंदर पंड़े जो इस फिल्म के गीतकार भी है और हम लों के मार्कदर्शक भी है संजोक से बोल आ नहीं पाए अगर वो आते यहां पे रहते तो और अच्छा लगता हमें तो यह एक ट्यूनिंग है एक दूसरे के प्रती गीत संगीत पूर्डुशन डेक्टर हीरो इन पूरी टेकनिकल टीम पूरा स्टाफ पूरा फिल्म के जितने भी क्रू मेंबर है सबका अपना अपना सयोग है सबका अपना अपना सपोर्ट है और मैं परस्नली ब्यक्तिकत रूप से बहुत उत्साहित हूं रण और माही पूले के थेंक्यूंद बीपीसी क्या है